नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला, सरकारी अस्पतालों में 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों को मुफ्त में लगेगी कोरोना की वैक्सीन। जी हां, शनिवार को हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय कोरोना निगरानी समिति की बैठक में राज्य के सरकारी अस्पतालों में 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों को मुफ्त टीका देने का निर्णय लिया गया है। पंजीकरण 28 अप्रैल से शुरू होगा। जिन लोगों ने पंजीकरण कराया है उन्हें ही वैक्सीन मिलेगी। दिल्ली के सरोज अस्पताल के कोविड इंचार्ज ने कहा, अब तक ऑक्सीजन का बैकअप नहीं मिला, 70 मरीजों की हालत गंभीर। जी हां, दिल्ली के सरोज अस्पताल में ऑक्सीजन को लेकर समस्या गहराती जा रही है। अस्पताल कोविड इंचार्ज ने कहा कि हमें अब तक ऑक्सीजन का कोई बैकअप नहीं मिला है, जबकि अस्पताल में भर्ती मरीजों में 70 की हालत गंभीर बनी हुई है और उन्हें ऑक्सीजन की ज़रूरत है। ऐसे में हम अस्पताल में ऑक्सीजन नहीं होने की वजह से मरीजों को डिस्चार्ज कर रहे हैं। ऑक्सीजन पर नजर रखने के लिए योगी सरकार ने शुरू किया ऑक्सीजन ट्रैकिंग ऐप, प्रदेश के हर अस्पताल की भी होगी मॉनिटरिंग। जी हां, राज्य में इस वक्त कोरोना की वजह से स्थिति काफ़ी खराब है। लोगों को ऑक्सीजन की किल्लतों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में ऑक्सीजन पर नजर रखने के लिए योगी सरकार ने ऑक्सीजन ट्रैकिंग ऐप शुरू किया है। इससे कि प्रदेश के हर अस्पताल की मॉनिटरिंग होगी। ऐसी व्यवस्था शुरू करने वाला यूपी पहला राज्य बन गया है। प्लेटफॉर्म पर कंपनी के प्रतिनिधि सरकारी व निजी अस्पतालों में मौजूद रहकर ऑक्सीजन की आपूर्ति कराएंगे। कंपनी प्रतिनिधि अस्पताल की ऑक्सीजन आवश्यकता की जानकारी पोर्टल पर अपलोड की जाएगी, तो वहीं ऑक्सीजन लाने वाले वाहन में लगे हुए ऑनलाइन ट्रैकर के जरिए आवश्यकता के अनुसार सप्लाई होगी। रेलवे ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए ऑक्सीजन एक्सप्रेस चला रही है, तो वहीं गाड़ियों को आने में देरी ना हो इसके लिए सरकार ग्रीन कॉरिडोर भी बनवा रही है। टीएमसी सांसद सौगत राय का बड़ा आरोप, कहा चुनाव आयोग बीजेपी की बात पर चल रहा है। जी हां, टीएमसी के सांसद सौगत राय ने कहा कि दिलीप घोष और मिथुन चक्रवर्ती ने कोविड नियमों का उल्लंघन किया। हमने चुनाव आयोग से शिकायत की, लेकिन चुनाव आयोग बीजेपी की बात पर चल रहा है। पश्चिम बंगाल में वैक्सीन और ऑक्सीजन भी नहीं मिल पा रही है। हमारे राज्य की ऑक्सीजन बाहर जा रही है। यह नरेंद्र Modi और amit shah की साजिश है।
ऑक्सीजन की भारी किल्लत को लेकर पीएम नरेंद्र Modi ने की बैठक और देश में ऑक्सीजन की उपलब्धता को बढ़ाने के लिए उठाए गए कदमों की समीक्षा। जी हां, आपको बता दें, न्यूज एजेंसी एएनआई ने भारत सरकार के हवाले से बताया कि प्रधानमंत्री ने देश में ऑक्सीजन की उपलब्धता को बढ़ाने के लिए उठाए गए कदमों की समीक्षा के लिए बैठक की है। उन्होंने इस पर जोर दिया कि मेडिकल ग्रेड ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ाने के साथ-साथ घरों और अस्पतालों में मरीजों की देखभाल के लिए जरूरी उपकरण भी उपलब्ध कराने की तत्काल आवश्यकता है। सिंगापुर से ऑक्सीजन टैंकर मंगा रही है भारत सरकार, जर्मनी और यूएई से भी मंगाने का फैसला। जी हां, देश में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर सुनामी बनकर आ गई है। हर दिन लाखों की संख्या में नए मामले सामने आ रहे हैं, तो वहीं ऑक्सीजन की कमी से हाहाकार मचा हुआ है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते हुए मामलों और ऑक्सीजन की भारी किल्लत की वजह से मचे हुए हाहाकार के बीच केंद्र सरकार ने विदेश से ऑक्सीजन मंगाने का बड़ा फैसला किया है। Modi सरकार नागरिकों की जान बचाने के लिए विदेश से ऑक्सीजन मंगा रही है। गृह मंत्रालय ने जानकारी देते हुए बताया कि सिंगापुर से ऑक्सीजन की चार क्रायोजेनिक यानी कम तापमान बनाए रखने में सक्षम टैंकर विमानों से मंगाए जा रहे हैं। इस ऑक्सीजन को देश के विभिन्न हिस्सों में पहुंचाया जाएगा।